Hello friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूँ। Friends, finally Uttar Pradesh government की तरफ से UP POLICE की न्यू जो रिक्रूटमेंट आने वाली थी, बहुत लंबे समय से छात्र इंतजार कर रहे थे, काफ़ी News में रहा था ये करीब मिड मिड ईयर से ही, तो उस, उसका इंतज़ार फाइनली अब समाप्त हो चुका है। Friends, finally Uttar Pradesh government की तरफ से UP POLICE की न्यू वैकेंसी जो कि न्यू रिक्रूटमेंट जो कि है उसका नोटिफिकेशन आज रिलीज़ कर दिया गया है उत्तर जो कि UP POLICE की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके वेबसाइट पे। तो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इन नोटिफिकेशंस की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इस वीडियो में आप लोग हर एक चीज़ उस डिटेल को बताऊंगा, कितनी पोस्ट पे वैकेंसीज आई है, किस किस कैटेगरी में आई है, जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस गवर्नमेंट की तरफ से निकाली गई है। जो कि नया एक तो एक, एक तरह से कह सकते हैं कि यूपी के युवाओं को, सभी बच्चों को दिवाली का गिफ्ट योगी जी की तरफ से मिल चुका है, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से मिल चुका है। तो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि आप लोग कितने कि इस किस किस पोस्ट पे कितनी वैकेंसीज आई है और क्या इसका एज है, एक लिमिट रखा गया है, क्या क्राइटेरिया इसका जो भी है, डेट है, जो इंपॉर्टेंट डेट है वो डेट क्या है, कब फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब लास्ट डेट है, कितनी इसकी एप्लीकेशन फीस रखी है, क्या इसका सिलेबस भी क्या है, मैं सारा कुछ इसमें डिटेल्स में आप लोगों को कंप्लीट वीडियो में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका नोटिफिकेशन अगर आप लोग इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक जो कि लिंक में आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में आपको दे दूंगा लिंक, तो वहां से जाके आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके और पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, जो कि तुलसी गंगा कॉम्प्लेक्स, विधानसभा मार्ग, लखनऊ, उत्तर प्रदेश two two six zero zero one, जो कि है ये एड्रेस है उसका UP POLICE का हेडक्वार्टर का, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं जो कि विज्ञापन आ गया, कि आज की डेट में देखिए तेईस दिसंबर दो हज़ार तेईस, यानी कि आज के डेट में ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पे। आप लोग जाके चाहो तो आप लोग जो कि डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल से भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल में जो कि प्रोवाइड करा दूंगा ये पीडीएफ आप लोगों को। और देखिए ये आप लोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। देखिए वेबसाइट जो कि सारा कुछ इन्फॉर्मेशन इसके बारे में ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट क्या है मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। यूपी UPP उसके बाद से B P B dot G O V dot in, ये जो कि इसकी उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। आगे देख सकते हैं आप लोग इस इन्फॉर्मेशन में आप लोग बता दूं, देखिए पुलिस में आरक्षित नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस, देख सकते हैं आप लोग न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है दो हज़ार तेईस की। और कितने पोस्ट पाई है, बहुत बड़ी जो कि अब, अब तक का ये हमको लग रहा है हिस्ट्री है वो क्रिएट हो चुका है यहाँ पे, जो कि साठ हज़ार इससे प्लस वैकेंसीज इस बार आई है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे मैं सारा कुछ पढ़ के एक चीज़ बता देता हूँ। देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस में पुरुष एवं महिलाओं के लिए आरक्षित नागरिक पुलिस के पदों पे गेप जो कि पे ग्रेड जो, जो भी है पे बैंड है दो हज़ार बीस दो हज़ार पे ग्रेड के रहने वाली ये नौकरी है, ठीक है। देखिए पे ग्रेड दो हज़ार दो, दो हज़ार। तो उसके बाद से मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ।
नए वेतन देखिए, नए वेतनमान में वेतन मैट्रिक्स रूप इक्कीस हज़ार जो कि सात सौ के अंतर्गत निम्नलिखित रिक्त पदों पर भरने की ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं, जो कि ऑनलाइन जो कि ये फॉर्म रिक्रूटमेंट जो कि इसका है वो स्टार्ट कर दिया गया है। और देखिए कब से स्टार्ट हो रहा है, आप लोगों को मैं बता दूं, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि किस किस कैटेगरी में कितनी जो कि ये वैकेंसीज आई है। तो देखिए आप लोगों को सबसे पहले अनारक्षित यानी कि जनरल, जनरल में टोटल चौबीस हज़ार एक सौ दो पोस्ट आई है। ई डब्ल्यू एस में मैं बात करूँ तो ई डब्ल्यू एस में छः हज़ार चौबीस पोस्ट आई हैं। उसके बाद से अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि O B C, O B C category में आप लोगों की आई है सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ पोस्ट पे वैकेंसीज निकली है। और अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल कास्ट यानी कि S C category, S C category में टोटल बारह हज़ार छः सौ पचास सीटों पर भर्ती आई हुई है। और एस टी जो कि एस टी कैंडिडेट है, अनुसूचित जनजाति शेड्यूल ट्राइब के कैंडिडेट हैं, उन सभी के लिए एक हज़ार दो सौ चार सीटों पर वैकेंसीज आई हैं। इस तरह टोटल में आप लोगों का मिलाकर हो जाता है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पोस्ट पे ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट आ गई है उत्तर प्रदेश पुलिस में। मैं आप लोगों को सारा कुछ मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, आरक्षित पुलिस नागरिक के पद पर भर्ती हेतु पुरुष एवं महिला पात्र होंगे, यानी कि मेल और फीमेल इस वैकेंसीज के लिए दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद से परीक्षा किसी भी पूर्व समय रिक्त परिवर्तन किया नहीं जा सकता और भर्ती के किसी भी समय भर्ती के स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त किया जा सकती है। ये उनका इंस्ट्रक्शन है ज़रा सारा कुछ। और जो कि मैं आप लोग यहाँ पे एक और चीज़ बता दूँ, देखिए यहाँ पे इनको इंपॉर्टेंट डेट, तो ये जो आपका फॉर्म ऑनलाइन जो है ना, ये ऑनलाइन कब से स्टार्ट हो रहा है तो मैं आप लोग को बता दूं, ये ऑनलाइन कल से सत्ताईस तारीख से, सॉरी सत्ताईस तारीख सत्ताईस दिसंबर से ये फॉर्म आपके ऑनलाइन स्टार्ट हो जा रहे हैं। कब से फ्रेंड्स? सत्ताईस दिसंबर से। और सत्ताईस दिसंबर से लेके आप लोग सोलह जनवरी तक आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ठीक है। आप लोग सोलह जनवरी से तक आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। लास्ट डेट जो कि है इसकी, इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है ना, ये सोलह जनवरी रखी गई है। कब तक की? सोलह जनवरी की। और इस, इस डेट के बाद आप लोग इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। और इसकी जो पेमेंट की जगह आपका फंस चुका है या फिर पेमेंट नहीं किए हैं तो पेमेंट की जो लास्ट डेट है ना, वो आप लोग का अठारह जनवरी तक की पेमेंट की लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है। तो सोलह जनवरी तक लास्ट आप लोग रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे इसमें, और उसके बाद से अठारह जनवरी लास्ट जो है इसका आप लोग का पेमेंट फीस जो कि है करने का आप लोग का दिया गया। और पेमेंट कितने रुपया है, तो इन सभी प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क चार सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं। इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाला है चार सौ रुपये रहता है, सभी कैटेगरी के लिए समान रहता है। इसमें UP POLICE में कोई छूट नहीं दी जाती है। आप लोग मैं बता दूं S T S C O B C general सभी सभी लोगों को चार सौ रुपये का ही पेमेंट करना पड़ता है एप्लीकेशन फ़ीस के तौर पे। तो मैं आप लोग को ये चीज़ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि और सब वैकेंसीज में देखी जाती है कि कुछ छूट रहते हैं, बट नहीं, इसमें कैटेगरी वाइज कुछ छूट नहीं दिया जाता है। उसके बाद राष्ट्रीयता की मैं बात करूँ तो भारत के नागरिक हो, तिब्बत जो कि भूतपूर्व सैनिक, ये सब वो सब गाइडलाइंस है। और मैं आगे आप लोगों को बता देता हूँ कि शैक्षिक अर्हता क्या है, क्या इसकी योग्यता मांगी गई है। तो भारत के विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समक्ष जो कि समकक्ष अर्हता होने अनिवार्य, यानी कि आप लोग मैं बता दूं अनिवार्य है यहाँ पे क्या, टेंथ क्लास।
और साथ में ट्वेल्थ क्लास, ये दोनों आप लोगों के पास होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को आप लोग फिल कर पाएंगे, अन्यथा नहीं भर पाएंगे। आप लोगों के पास टेन और ट्वेल्व की डिग्री होनी चाहिए जो कि पास का, तभी ये आप लोग फॉर्म फिल कर पाएंगे, या फिर ओनली टेन का है तो नहीं भर पा सकते हैं आप लोग इस फॉर्म को। तो आगे मैं सारा कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें बता दे रहा हूँ, देखिए चलिए आगे मैं दिखा दे रहा हूँ। आवेदन की टिप्पणी के समय जो कि अप्रूवल, ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन उनका दिया गया है। आगे या अगर आप लोगों के पास ये कंप्यूटर जो कि सारा कुछ प्रेफरेंस दिए जाएंगे, ओ लेवल का, अगर आप लोगों के पास ओ लेवल लेवल का अगर सर्टिफिकेट है कंप्यूटर में तो आप लोगों को कुछ इसमें प्रेफरेंस दिया जाएगा। उसके बाद से आप लोगों को अगर भूतपूर्व सैनिक जैसे कि सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो, अगर आप लोग सेना में दो वर्ष तक आ, जो कि कार्यरत रह चुके हैं या फिर कुछ किए हैं तो उसमें आप लोगों को भी प्रायोरिटी पहले दी जाएगी। अगर उसके बाद आप लोगों के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट बी, जो बी सर्टिफिकेट होता है एनसीसी का, अगर वो आप लोगों के पास सर्टिफिकेट है बी कैटेगरी का, तो आप लोगों को भी इसमें वरीयता दी जाएगी। तो ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन है। चलिए अगर एज लिमिट की बात करता हूँ मैं, तो एज लिमिट क्या रखा गया है, तो फ्रेंड्स चलिए मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोग को कि इसमें एज लिमिट क्या रखा गया है। तो देख सकते हैं आप लोग एज लिमिट क्या है। देखिए यहाँ पर ध्यान से आप लोग सुनिएगा, एक चीज़ नोट करने वाली बात है। यहाँ पर अगर आप लोग मेल कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो मेल कैंडिडेट अगर आप लोगों की एज एक जूल जो कि एक जीरो एक सात जो कि दो हज़ार तेईस तक आप लोग अठारह वर्ष के हो जाने चाहिए, ठीक है। एक जो कि एक सात दो हज़ार तेईस तक आप लोग की एज अठारह वर्ष हो जानी चाहिए, या फिर आप लोगों की एज जो है ना मिनिमम तो अठारह साल है और मैक्सिमम बाईस साल है। अगेन कम से कम आप लोगों की एज अठारह साल होनी चाहिए इस डेट तक, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों की बाईस साल होनी चाहिए अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हैं तो। अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हैं तो आप लोग की इतनी एज तो रिक्वायर्ड ही है। अब देख सकते हैं इसमें डेट ऑफ बर्थ जो कि जन्म तिथि होती है उसके अकॉर्डिंग। तो देखिए अगर आपका जन्म पाँच जुलाई दो हज़ार एक से पहले, देखिए देख सकते हैं आप क्लियर मेंशन किया गया है, अगर आपका जन्म जो कि सॉरी दो जुलाई दो हज़ार एक से पहले और एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद हुई है तो आप लोग इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। यानी कि कहने का साफ अर्थ है कि आप लोगों का जन्म जो है दो जुलाई, ठीक है, दो जुलाई से लेकर के एक जुलाई 2005 के बीच में आप लोग की जन्म होनी चाहिए। इससे और इस डेट के बीच में आप लोगों का जन्म होना चाहिए तो आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ठीक है। दो जुलाई 2001 से लेके एक जुलाई 2005 के बीच में आप लोग का डेट ऑफ बर्थ अगर आ रहा है तो आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। लेकिन अगर आप लोग S T, O B C, S T, S C category से हैं तो आप लोगों को छूट दी जाएगी। और इसमें आप नीचे मैं दिखाऊंगा भी कितना साल छूट दिया जा रहा है। अगर आप लोग एक सर्विस मैन जो भी हैं आप लोग, तो उसमें आप लोग को छूट दिया जाता है।
और महिलाओं की मैं बात करूँ यहाँ पे, ये तो मेल का था, और फीमेल की मैं बात करूँ तो फीमेल की न्यूनतम जो आयु है ना वो 18 वर्ष और मैक्सिमम 25 वर्ष रखी गई है। यानी कि न्यूनतम 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 25 वर्ष होनी चाहिए, चाहे वो मेल इस कैटेगरी से हो या फिर जनरल से हो, कोई भी कैटेगरी के हो। फीमेल के लिए 25 साल अधिकतम रखा गया है, ठीक है। और उसकी एज एक, एक सात दो हज़ार तेईस तक आप लोगों की एज जो है 18 साल हो जानी चाहिए। इस डेट तक अगर लोग, अगर आप लोगों की एज 18 वर्ष है तो आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाइएगा, अन्यथा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और आप लोगों में अगर डेट की मैं बात करूं तो डेट देखिए आप लोग की 2 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर के 1 जुलाई 2005 के बीच आप लोगों की एज होनी चाहिए, तो आप लोग इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, अन्यथा नहीं कर पाएंगे। उसके बाद से यहाँ कुछ बताया गया है, परंतु देखिए यहाँ पर क्लियर मेंशन है, परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसे अन्य अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थी जो कि उत्तर प्रदेश, केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासी, जो कि ठीक है, उत्तर प्रदेश का कैटेगरी अगर हो ओबीसी, एसटी, एससी, तो आप लोग अगर उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप लोगों को अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी, ठीक है। और वो निम्न अनुसार नीचे दिखाया गया कि कितना कितना साल किस कैटेगरी में छूट दिया जा रहा है। उसके बाद से चरित्र प्रमाण पत्र है, टिप्पणी है, उसके बाद से वैवाहिक स्थिति, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया, शारीरिक दक्षता जो कि है, स्वास्थ्य, सारा कुछ फिट फाट और जो भी इन्फॉर्मेशन है उन सबों का दिया गया है। ये भर्ती की प्रक्रिया जो कि है, चयन उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी मुख्य सेवा नियमावली 2015 के संशोधित सब सारा इन्फॉर्मेशन है। लिखित परीक्षा अभ्यर्थी को 300 अंक, देखिए यहाँ पे बताया गया आप लोगों का कितने नंबर, नंबर का आप लोगों को इन, देखिए यहाँ पे बहुत इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। देख सकते हैं आप लोग, आप लोग का टोटल 300 नंबर का ये एग्जाम होगा, ठीक है। इसमें आप लोगों का टोटल 300 नंबर का एग्जाम होगा और इसमें आप लोगों को 2 घंटे का समय दिया जाता है। 300 नंबर का एग्जाम 2 घंटे का टाइम दिया जाता है और आप लोगों को 4 विषय से एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि जीके रहता है, जनरल हिंदी रहती है, और उसके बाद से संख्यात्मक जो कि मानसिक योग्यता तथा मानसिक रूप बुद्धिमत्ता जो कि रीजनिंग उजनिंग का हो गया, और एबिलिटी जो कि मैथ के करीब में कुछ का ऐसा ही कुछ टाइप का क्वेश्चन आता है, ठीक है। उसके बाद से तार्किक क्षमता, अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा में गलत उत्तर के लिए ऋणात्मक अंक, जो कि ऋणात्मक अंक कितने रखे गए मैं आप लोग बता दूं तो देख सकते हैं ऋणात्मक अंक दो अंक दो अंक निर्धारित किए गए अगर आप लोगों का उत्तर सही है तो, और ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। अगर आप लोग इसमें निगेटिव मार्किंग भी भी ध्यान रखिएगा आप लोग। और टोटल आप लोग का डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और मैं आप लोग बता दूं, हाँ, one by four negative marking भी है, देख सकते हैं आप लोग, वन बाई फोर आप लोग का निगेटिव मार्किंग है। अगर आप लोग सही उत्तर करते हैं तो आप लोग को 2 नंबर मिलेंगे, अगर आप लोग गलत उत्तर करते हैं तो आप लोग को जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स काट कर लिए जाएंगे, जो कि one by four negative marking है इसमें, ठीक है। तो इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। बहुत से बच्चों का कन्फ्यूजन रहता है कि कितने क्वेश्चंस आएंगे इस एग्जाम में और कितने, कितना नंबर का ये एग्जाम होता है, तो मैं आप लोगों को क्लियर बता दिया हूँ और फिर भी एक बार बता दे रहा हूँ कि इसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, सॉरी इसमें टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं। देख सकते हैं जैसा कि आप लोग यहाँ पर दिखाई, दिखाई दिया है। देखिए इसमें टोटल डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन सौ अंकों का, और दो घंटे टाइम दिया जाएगा इनको करने के लिए। और आप लोगों को और तीन सौ मार्क्स हो गया और डेढ़ सौ क्वेश्चन हो गया, दो घंटे टाइम और one by fourth negative marking भी है आप लोगों की, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे सारा कुछ इन्फॉर्मेशन यही बताया गया है। उसके बाद से देख सकते हैं आप लोग सिलेबस भी मैं आप लोग आगे का डिस्कस करूँगा इसके में। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये सारा कुछ बताया गया है, physical standard, PET, PST ये सब सब कुछ बताया गया है। देखिए यहाँ पे दिया गया है मेल फीमेल हाइट जो कि छूट जो भी है आ, दिया गया है, क्या हाइट रहेगी क्या कुछ रहेगी, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। फिजिकल स्टैंडर्ड जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर यानी कि वन सिक्सटी एट सेंटीमीटर होनी चाहिए आप लोगों की। और अगर आप लोग एस टी एस सी से हैं तो आप लोगों को कुछ छूट दी जाती है आठ सेंटीमीटर यानी कि वन सिक्सटी होनी चाहिए आप लोगों की, ठीक है। और जो कि चेस्ट में भी आप लोगों का डिस्काउंट मिलता है, कुछ छूट मिलता है चेस्ट में भी, तो देख सकते हैं आप लोग ऐसा ऐसा आप कुछ अपने। अगर इसका पीडीएफ फाइल आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड सारा कुछ इसमें यही दिया गया है। उसके बाद चलिए मैं आप लोगों को आयु दिखाते हैं। आयु में छूट की मैं बात करूँ तो देखिए आयु में छूट यहाँ पर दिया गया है। अगर आप लोग एस टी कैटेगरी से, अनुसूचित जाति एस सी कैटेगरी से हैं तो देखिए एस सी कैटेगरी के लिए आप लोगों को पाँच साल की छूट मिलेगी। और अगर आप लोग एस टी कैटेगरी से हैं तो एस टी कैटेगरी के लिए आप लोगों को भी पाँच साल की छूट मिलेगी। अन्य पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के कैटेगरी के हैं तो भी आप लोगों को पाँच साल की छूट दी जा रही है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से। देख सकते हैं आप लोग भूतपूर्व सैनिक, स्वतंत्रता सेनानी, महिला जो स्वतंत्रता सेनानी सभी के लिए तीन साल की छूट दी गई है। भूतपूर्व सैनिक के लिए तीन साल, एक सर्विसमैन के लिए तीन साल साल की छूट दी गई है आप लोगों के। देख सकते हैं आप लोग इसमें क्लियर मेंशन है। आगे मैं आप लोग को इसमें दिखा दे रहा हूँ और सब कुछ। देखिए सिलेबस में मैं आप लोग का डिस्कस करने वाला हूँ इसके बाद से। तो चलिए मैं सिलेबस पर से डायरेक्ट चलता हूँ। आप लोगों को सिलेबस इसका क्या रहने वाला है, किस किस पार्ट का कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, सारा कुछ दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। चलिए डायरेक्ट यहाँ पे सारा कुछ यही बताया गया है, भर्ती के निर्देश दिए गए हैं आप लोगों को, ठीक है। तो अगर आप लोग इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहें तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाकर आप लोग वहाँ से ज्वाइन करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके और डाउनलोड कर सकते हैं इस पीडीएफ को। देखिए आप लोगों को सबसे पहले मैं बता दूं इसका जो कि सिलेबस है, ये इस सिलेबस कुछ इस प्रकार से। देखिए इसका चार सेक्शन से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चार सब्जेक्ट से। पहला सब्जेक्ट जनरल नॉलेज का है, देख सकते हैं आप लोग जनरल नॉलेज के ये सारे चैप्टर्स आ जाते हैं, देख सकते हैं आप लोग। और मैं आप लोगों को बता दूं एक यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, मैं जो कि उत्तर प्रदेश के पुलिस के गवर्नमेंट के जो भी बच्चे तैयारी करना चाहते हैं या फिर SSC जीडी के जो भी बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, उन सभी के लिए मैं, अप, मैं अपने चैनल के माध्यम से मैं डेली Current affairs की क्लासेज और साथ ही साथ उसके स्टैटिक जीके जो भी करंट अफेयर कराएंगे उसके साथ जो भी स्टैटिक जीके बनेगा उसका भी मैं साथ साथ डिस्कस करूँगा। तो मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं इस चैनल पर डेली साइंस जो कि Current affairs की क्लासेज है, नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ। आप लोग उस क्लास को करना चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। और मैं आप लोग बता Current affairs चाहे स्टैटिक जीके किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे UP POLICE हो गई, चाहे SSC जीडी हो गई, किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आप लोग जो कि SSC GD के लिए या फिर UP POLICE के लिए या फिर रेलवे के लिए या जो Current affairs और स्टैटिक जीके की क्लास है उसको देखना ना भूलें। और उसको देखने के लिए मैं आप लोगों के लिए नई सीरीज बिल्कुल लेके आ रहा हूँ, तो आप लोग उसको देखना ना भूलें। और इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली क्लासेस पाने के लिए आप लोग सुबह में प्रोवाइड करा दिया करूँगा, ठीक है। चलिए मैं आप सिलेबस डिस्कस करता हूँ। देखिए यहाँ पे जनरल नॉलेज की क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जो कि सामान्य विज्ञान, इतिहास, भारतीय इतिहास, अर्थव्यवस्था, ये सारा कुछ जनरल जीके का क्वेश्चन है। उसके बाद जनरल हिंदी का क्वेश्चन आ जाता है, जनरल हिंदी से इतना सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके बाद न्यूमेरिकल मेंटल एबिलिटी, जो कि देखिए इसमें आप लोगों का जो दो पार्ट ये हो गया। उसके बाद से तीसरा जो सब्जेक्ट है ना, तीसरा सब्जेक्ट में दो सेक्शन है। तो देखिए सेक्शन क देखिए एक सकते हैं यहाँ पे, और सेक्शन ख है। दो सेक्शन से पूछे जाएंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी और मेंटल एबिलिटी से, देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद से आप लोगों का आ जाता है चौथा सेक्शन। चौथा सेक्शन में आप लोगों का रीजनिंग है जो पूछा जाता है, आईक्यू आप लोगों का मेंटल एबिलिटी, आईक्यू रीजनिंग के लिए, एबिलिटी के लिए, ठीक है। तो ये चौथा सेक्शन हो जाता है आप लोगों का। टोटल चार सेक्शन से पूछे जाएंगे और टोटल और इसके बाद ये एनेक्सर आ जाता है, तो इस कोई इंपॉर्टेंट वो है नहीं, ये सब बात के लिए जब आप लोग सेलेक्ट हो जाएंगे फाइनल उसके लिए। देखिए मैं बता दूँ आप लोगों को, इसमें फिर एक बार डेढ़ सौ क्वेश्चन आने वाले हैं और आप लोगों का चार सब्जेक्ट से आएंगे क्वेश्चन डेढ़ सौ, और उसके बाद से प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। इस तरह टोटल तीन सौ मार्क्स का हो गया, डेढ़ सौ क्वेश्चन, तीन सौ मार्क्स, दो घंटे टाइम और one by fourth negative marking आप लोग की रहने वाली है इस एग्जाम में। तो इसका सिलेबस बहुत ही अच्छा सिलेबस है। तो अगर आप लोग इसमें से मैं आप लोग बता दूँ कि स्टैटिक जीके काफ़ी महत्वपूर्ण जो कि योगदान रखेगा आप लोगों के लिए इस एग्जाम में। देखिए सब डायरेक्ट एक, एक सेक्शन इसका दिया गया जनरल नॉलेज का, इसमें Current affairs भी आ जाता है। तो आप लोग Current affairs की बेहतर तैयारी करने के लिए मैं अपने इस चैनल पर नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर दीजिएगा, क्योंकि मैं सारा कुछ अपडेट अपने टेलीग्राम चैनल पर दे देता हूँ। और टेलीग्राम चैनल पर मैं हर एक चीज़, कोई गवर्नमेंट वैकेंसीज आ गई, चाहे फिर रेलवे का कोई नोटिफिकेशन आ गया, मैं सारा कुछ इस पर प्रोवाइड करा दिया करता हूँ अपने इस चैनल के माध्यम से भी और टेलीग्राम पर भी। तो जो भी आप लोगों को ये वीडियो अगर आप लोग अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो का अब यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.